हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज तवे पर लिट्टी बनाते हैं। सत्तू भरा पराठा बना रही थी तो थोड़ा सा आटा और थोड़ा सत्तू का जो मिक्सचर होता है मसाला वो बच गया था। तो मैंने सोचा कि इससे लिट्टी बना लें। तो गोल गोल लिट्टी तो थोड़ा सेकने में दिक्कत भी है, लेकिन जो थोड़ी सी चपटी लिट्टी होती है वो काफ़ी अच्छी तरह से तवे पर सिक जाती है और खाने में उतना ही टेस्टी लगती है जितना आप जाली पे पका हुआ लिट्टी खाते हैं। तो चलिए देखिए सेका है और तीन चार लिट्टी मैंने डाला था तो एक एक करके दोनों तरफ़ सेकने के बाद इसे दोनों तीनों लिट्टियों के बीच में खड़ा कर दिया और एक एक करके इसके कोर भी सेक लिए। आटे की लोई बहुत ही सॉफ्ट थी और जिसके कारण मैंने बहुत पतली परत लगाई और इसके अंदर में मैंने सत्तू का मिक्सचर भरा और थोड़ा सा चपटा कर दिया तवे पर रोटी की तरह उलट पलट कर सेंक लिया। ताव को हमेशा लो टू मीडियम रखा। ये काफ़ी अच्छी तैयार हुई। तो मैंने इसे एक एक करके चारों सेंक कर और इसमें इसके सूखे आटे को झाड़ दिया और झाड़ने के बाद इसको तोड़ दिया बीच से और उसमें एक एक चम्मच घी से चारों तरफ़ लगाने के बाद उस टूटे हुए भाग में भी थोड़ा सा घी को अंदर उड़ेल दिया। तो इसके स्वाद का क्या कहना, जब आप बनाएँगे तो ही पता चलेगा। और ये कोई बात नहीं कि जाली नहीं है या गोईठा नहीं है तो लिट्टी नहीं बनेगी। तवे पर ही आप उसी तरह की सौंधी लिट्टी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी चपटी बनानी पड़ेगी। बाकी सब वैसा ही जैसा कि लिट्टी, आम लिट्टी बनती है। तो अगर मेरा ये नया तरीका आपको पसंद आया तो आप इसे बनाएँ, मुझे कमेंट करके बताएँ और लाइक। Thanks for watching.